हेलो एन वेलकम टो आवर चैनल फायर फाइर फाइटिंग एंजिनिरिंग स्वागत है आपका दोस्तों हमारे यूटूब चैनल फायर फाइटिंग एंजिनिरिंग में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेटल स्क्रैप के रेट के बारे में अभी मार्केट में क् भारत के तमाम शहरों को हमने कैप्चर किया हुआ है कि उन शहरों में अभी मेटल स्क्रैप का क्या रेट बना वह उसके बारें बात करेंगे जो रेट हम बताएंगे उसमें आपको अठारा प्रतिशत अलग से जिस्टी एड़ करना पड़ेगा और जो रेट हम बताएंगे व सबसे कम रेट है और किन सहरों में सबसे ज्यादा रेट है उसके बारे में बात करेंगे फोरकास्टिंग के बात करेंगे इस वीडियो में इन सारे चीजों के बारे में हम बात करेंगे चलते हैं अब सीधे रेट की तरह बात कर लेते हैं कि किन सहरों में अभी मेटल स्क्रै का रेट 42,500 रुपए पर मेट्रिक टन के हिसाब से बना हुआ है इसमें सारे रेट में आपको फिर से बता देता हूँ 18 प्रतिशत अलग से आपको जिएस्टी एड़ करनी पड़ेगी लुधियाना की बात कर लेते हैं लुधियाना में अभी मेटल इसक्रेप का रेट 45,800 400 रुपीज पर मेट्रिक टन के हिसाब से बिमेटल इसक्रेप का रेट रायपूर में बना हुआ है रायपूर के बाद चलते हैं अन्य शहरों की तरफ देखते हैं वहां पे और रेट बना हुआ है बात करेंगे अगर हम जम्मू कसμεिर की तो जम्मू कस्मिर में अभी好吃 क्रे बना उआ है जो भी हम आपको rate बता रहे हैं वो लंसम rate है minor difference आ सकता है बात करेंगे ーगर हम Kolkata की तो Kolkata में अभी मेटल स्क्रेब का rate करीब 45,000 रुपए प्रती metric ton बना हुआ है इसके बात बात करते हैं अन्य शहरों की अगर इमसेम बात करेंगे कानपूर की तो कानपूर में अभी मिटल स्क्रैप का रेट 41,000 रुपए प्रती मेट्रिक टन बना हुआ है यानि कि 41,000 रुपीज पर मेट्रिक टन के हिसाब से कानपूर मेट बना हुआ है इसके बाद बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के ही गाजियाबाद में मिटल स्क्रैप का रेट अभी 45,000 रुपए प्रती मेट्रिक टन बना हुआ है गाजियाबाद के बात करने कर मुझफर नगर की तो मुझफर नगर में मिटल स्क्रैप का रेट अभी 48,200 रुपए प्रती मेट्रिक टन बना हुआ है कांडला की बात कर ले अन्य शहरों की तरफ बात करते हैं अगर हम अलांग की तो अलांग में अभी मेटल इसक्रैब का रेट 44,800 रुपए प्रती मेट्रिक टन बना हुआ है इसके बाद बात करते हैं अन्य शहरों की अगर इसे में बात करेंगे गुजरात के एहमदाबाद की तो एहमदाबाद में तो मार्केट में भी मेटल स्क्राइब के लिए रिस्क परसेंटेज जो बना हुआ हो है करीब 13.4 परसेंट के हिसाब से एप्रोक्सिमेटली रिस्क परसेंटेज बना हुआ है मेटल स्क्राइब के लिए ये बात हो ये रिस्क परसेंटेज के एक बार फिर से चलते हैं रेट क की अभी वहां पर मेढ़िस क्रेप का क्या rate चल ला थे तो बात करेंगे गर हम दिल्ली की तो दिल्ली में भी मेढ़िस क्रेप का rate रहीट च्यारीस हजार चार सो रुपे प्रति मैट्रिक टन के हिसाब से चल ला है दिल्ली के बाद हम अन्नका की तब दो करेंगे गर हम हैदराबाद की तो हैदराबाद ने मेटल स्क्राइब का रेट अभी 40,200 रुपए प्रती मैट्रिक टन के हिसाब से रेट चल ला है इसके बाद बात कर लेते हैं चैन्नई की तो चैन्नई में मेटल स्क्राइब का रेट करीब 41,100 रुपए प्रती मैट्रिक टन चल रहा है चेनने के बाद अन्य सेरोग की तरफ चलते हैं बात करेंगे अगर हम मुम्बई की तो मुम्बई में में मेटल स्क्रायब का र Taco रुपए प्रती मैट्रिक टन के हिसाब से चल रहा है उसके बाद बात करने हम जालना की तो discovering में अभी मेटल स्क्रायब का रेट 34,600 प्रति मैट्रिक टेन चल रहा है जालना के बाद अन्य सरों की तरफ चलते हैं बात कर लेते हैं कि वहाँ पर भी क्या रेट चल ला है तो बात करेंगे अगर हम इसी में जैपूर की तो जैपूर में अभी मेट्रिक टेन चल ला यानि कि 43,500 उपीज पर मैट्रिक टन के इसाब से जैपूर में भी रेट चल ला है यह सारा बात हुआ मेट्रिक रेट के बारे में बात कर लेते हैं सबसे महंगा कहां पे रहा है तो लगबग इन सारे सहरों में सबसे महंगा मुझफर नगर में रहा है और अगर बात करने ते सबसे सस्ता कहा रहा है तो सबसे सस्ता करीब करीब हैदराबाद में इन सारे सहरों के बीच में हैदराबाद में सबसे सस्ता रहा है इसके बाद अन्य सहरों के हम बात कर लेते हैं कि आपके वहाँ पर मटल स्क्राइब का क्या रेट चल ला है तो फिर आज के वीडियो में बस इतना है जल्दी मिलते हैं आप से तब तक के लिए धन्यवाद